Hello Friends आज हम बात करेंगे लाइफ मेनेजमेंट की ईश्वर ने हम सब को जीवन दिया है और इस जीवन के साथ ही हमें पांच प्रकार की गेंद दी है जी हाँ दोस्तों, पांच प्रकार की गेंदे हमें दी है जिसमें एक गेंद और चार गेंद अलग-अलग प्रकार की है एक गेंद रबर की है और दूसरी चार गेंदे काच की है जो हमारा काम है जो हमारा व्यवसाय है जो हमारा वर्क है हमारी रोजी-रोटी है वो रबर की गेंद है और उसके अलावा जो चार गेंदे है वो है आपकी family, friends, आपकी सेहत और आपकी आत्मा, आपकी spirit, आपकी आत्म संतुष्टी, आपकी integrity family, friends, सेहत और आपकी spirit, ये जो चार गेंदे है ये काच की गेंदे हैं दोस्तों और जो आपका कार्य है, जो आपका profession है, वो आपकी रबर की गेंद है क्या होता है जब आप रबर की गेंद को प्रत्री पर फेकते हैं वो वापिस आती है जीवन में जो कार्य आप करते हैं, उसमें कई बार आपको सफलता मिलती है कई बार आप असफल होते हैं लेकिन अवसर आते जाते रहते हैं, वो अवसर फिर आपके पास आते हैं अच्छे रूप में या बुरे रूप में लेकिन वो गेंद वापस बाउंस बैक होती है क्या होगा यदि आप काँच की गेंद को फेकेंगे तो तूप जाएंगे या उसमें स्क्रैचेश पढ़ जाएंगे वो वैसी नहीं रहेगी जैसी पहले लिए जी हाँ दोस्तों ये जीवन या इस जीवन की सफलता केवल इस बात पर तैय नहीं करती कि आपने कितना पैसा कमाया कितनी शहुरत कमाई आपने अपने जीवन में क्या क्या होतिक बस्तुरें हासिल लिए ये जीवन इस बात से तैर होता है कि आप अपने जीवन को किस धंग से जीते हैं आप अपने परिवार को कितना समय देते हैं आपके परिवार के लोग आप से कितने सहमत हैं आपके और उनके विचार मिलते हैं या नहीं मिलते हैं वो आपको कितना समझते हैं आप उनको कितना समझते हैं, आपके मित्र क्या आपकी परेशानी में आपके साथ खड़े रहते हैं, क्या आप उनकी परेशानियों में, उनके सुख दुख में उनके साथ खड़े रहते हैं, क्या आपके पास अपने जीवन में इतना समय है कि आप अपने मित्रों को दे सकें तभी तो आप अपने मित्रों का भी समय पाएंगे, यदि आप नहीं देते हैं, तो आपकी वो काच की गेंद तूट जाएगी आप अपने परिवार को या अपने बच्चों को values या अपने बच्चों को मूल्य नहीं देते हैं तो आपकी वो कांच की गेंद तूट जाएगी आप कितना ही पैसा कमालें कितनी ही शोहरत कमालें यदि आपकी सेहत अच्छी नहीं है आपकी सेहत आपका साथ नहीं दे रही है तो आप ये समझिये कि वो काज की गेंद तूट गई है यदि आप अपनी सेहत के लिए समय निकालते हैं हर व्यक्ति के पास 24 गंटे हैं आप अपनी सेहत के लिए समय निकालिए इसके अलावा जीवन में सबसे महत्वपूर्ट जो वस्तु है वो है आत्म संतुष्टी क्या आप आत्मिक रूप से संतुष्ट है? क्या अपने आप प्रति दिन अपनी आत्मा को भोजन देते हैं? क्या अपने स्वयम के लिए आप समय निकालते हैं? जिस दिन आप स्वयम से स्वयम को मिलाएंगे तभी आपको इस जीवन के मायने समझ में आएंगे यदि आप हर कारे करते हैं लेकिन अपने आपको अगर आप नहीं समझते अपने आपको आप उचाईयों तक नहीं लेके जाते तो वो गेन भी आपके हाथ से छूटेगी और वापिस आपके पास नहीं आएगी तो मेरी इन बातों को आप समझे कि जीवन पांच प्रकार की गेंदों से खेलने के लिए है पहली गेन हमारे कारे की है जो रबर की है और बाकी चार गेंदे फैमिली फ्रेंड्स हेल्थ एंड स्पिरिट कांच की गेंदे हैं दोस्तों इन्हें बहुत ही अच्छे से हैंडल कीजिए आपकी लाइफ जो है वो सक्सेस्फुल होती है बहुत और शुब काम आए आपके परचिवन के लिए